दोस्तों नमस्कार, मैं Rajnish Kumar PVR aquaculture farm से। कैसी है मेरी PVR Aqua फैमिली? होप सब स्वस्थ और मस्त है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो हमारे nursery ponds या Rearing Ponds होते हैं उसमें रेगुलर netting करने के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है। क्योंकि अभी सब के सब किसान भाई हार्वेस्ट में बिजी हैं, क्योंकि अभी हम ऑलरेडी नवंबर मंथ में हैं, तो अभी सब के सब अगले दो तीन महीने हार्वेस्ट में पूरा बिजी रहेंगे, स्पेशली नॉर्थ इंडिया, पूरी कंट्री। और जो जिन्होंने नेक्स्ट क्रॉप के लिए सीड स्टॉक करा है, जिसका अभी चाहे वो फिंगरलिंग पहुंचा हो चाहे वो उसका फ्राई पहुंचा हो, तो अगर वो रेगुलर netting करता है तो उसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। दोस्तों जब हम अपने nursery ponds या Rearing Ponds, nursery pond को हम जनरली मानते हैं कि जब हम स्पॉन से फ्राई कन्वर्ट करते हैं, और Rearing Ponds को मानते हैं जब फ्राई को फिंगरलिंग कन्वर्ट करते हैं। अगर हम उसमें रेगुलर netting करते हैं तो हमें मेजरली चार से पांच बड़े बेनिफिट्स होते हैं और दो तीन हमें नुकसान भी होते हैं। तो पहले बेनिफिट्स की बात करते हैं, फिर नुकसान की बात करते हैं। अगर हम वहां पे रेगुलर netting कर रहे हैं तो आप ये ध्यान रखिए कि आपको हमेशा ज्यादा ग्रोथ ऑब्जर्व होगी अपने सीड्स में, अगर आपने रेगुलर netting करी। और netting की जो फ्रीक्वेंसी है वो बीस दिन आप रख सकते हैं बड़े आराम से, तीन हफ्ते। अगर तीन हफ्ते में तो आपको उसकी ग्रोथ भी ऑब्जर्व होती रहेगी कि आपने किस साइज का स्टॉक किया था, कितना फीड इंटेक करा उसने बीस दिन में, और बीस दिन के बाद अभी उसकी क्या ग्रोथ हुई है। दूसरा सबसे अच्छा बेनिफिट क्या रहेगा कि वो खाने को अच्छा इंटेक करेगी, डाइजेस्टिबिलिटी उसकी अच्छी होगी जब वो भागेगी तो, क्योंकि जब वो खाना अच्छा खाया, इंटेक बढ़िया हुआ, उसका एफसीआर भी अच्छा आया है, तो इसलिए हमें ग्रोथ ऑब्जर्व हुई है। तीसरा मेजर, आप है ना, अगर कोई डिजीज आउटब्रेक होती है सीड लेवल पे, क्योंकि सीड कमजोर होता है, उसका इम्यून वीक होता है, उसे हमें इस हाई प्रोटीन देते हैं। आप कोई भी फिश को देख लीजिए, इनिशियल लेवल में हम उसको हाई प्रोटीन देते हैं, तो कोई भी डिजीज आउटब्रेक होती है तो वो इजीली कैच हो जाती है और हम उसका इजीली ट्रीटमेंट कर सकते हैं। हमें एक दो महीने डिले करने की कभी जरूरत नहीं होती जब रेगुलर netting हम करते रहते हैं। चौथा मेन बेनिफिट ये रहता है, जो वाइल्ड फिशेज रहती हैं, कि कभी बहुत बार आपने सुना होगा हमारे पोखर में तो बहुत सारी तिलापिया हो गई, पता नहीं कहाँ से आ गई हैं। तो जो वाइल्ड फिशेज रहती हैं हम उनको रेगुलर कैच कर सकते हैं, वहां से रिमूव कर सकते हैं, जिसका डायरेक्टली इंपैक्ट मेरी जो मेन फिश है उसकी ग्रोथ पे होता है, क्योंकि सारा फीड वो इंटेक वही करती है। अदरवाइज वो वाइल्ड फिश भी खा, खाना खाती रहती है और वो उस रेशो में ना तो बढ़ती है और ना ही वो उनका कोई मार्केट वैल्यू प्राइस रहता है। पांचवा सबसे अच्छा बेनिफिट क्या रहता है, ग्रेडिंग का। अगर आप हाईली कार्निवोरस मछली कर रहे हो तो उसमें सब सजेस्ट करते हैं कि आप उसे पीरियोडिकली पंद्रह दिन में ग्रेडिंग जरूर करें, क्योंकि जहां पे साइज वेरिएशन हुआ वहीं पे वो बड़ी मछली छोटी को अटैक कर देगी। लेकिन अगर हम बाकी सारी मछलियों में अगर हम ये कॉन्सेप्ट रखेंगे रेगुलर netting का, तो ये वाली जो साइज वेरिएशन का डिफरेंस है कि जो मछली कुछ बड़ी होगी दस बीस परसेंट हमेशा आपकी वाटर बॉडी में डिफरेंस रहेगा, वो ड्यू टू जेनेटिक, क्योंकि वो ये डिपेंड करेगा वो फर्स्ट ब्रीड का सीड है, वो हाई मतलब जेनेटिक इंप्रूव्ड मछली का सीड है, उसने फीड इनपुट क्या लिया है, किस हैचरी से लिया है, तो ये उस टाइम रहेगा। तो अगर हम उसे रेगुलर करेंगे तो हमें ये बेनिफिट रहेगा कि हम पता कर लेंगे कि भैया ग्रेडिंग में हमारा यूनिफॉर्म साइज है, जब सेल करेंगे तो हमें बहुत अच्छा प्राइस मिलेगा, नेगोशिएशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन पैरेलली हमें एक दो नुकसान भी होते हैं रेगुलर netting करने से। netting कोई भी सस्ती चीज नहीं है, एक एक्सपेंसिव मटेरियल है।
जब आप अपने फार्म पे करते हैं तो आप उसकी कॉस्ट ऑप्टिमाइज कर लेते हैं, लेकिन जब हम सीड सेल करने के लिए केवल हैचरीज पे फोकस करते हैं तो हर बार जब भी लेबर आएगी उसकी कॉस्ट होगी। और जब आप, क्योंकि हम ज़्यादातर जो ponds बनाते हैं nursery ponds या rearing ponds, वो छोटे बनाते हैं तो दो लेबर भी काम कर लेती है, लेकिन कॉस्ट इज कॉस्ट. तो रेगुलर netting करना है, कॉस्ट एक्सपेंसिव मटेरियल है, उसे हमें बड़ा ध्यान रखना है कि हम कब करें कब ना करें, कितनी क्वांटिटी में सीड है, कब हमें क्या इंपैक्ट हो रहा है। दूसरा हमारा नेगेटिव पॉइंट क्या रहता है कि जो मछलियां बड़ी क्लेवर भी हो जाती हैं, जब रेगुलर netting करती है तो नेट से भागने लगती है, तो हमें यह भी ध्यान रखना होता है कि भैया वो हमने कितनी फ्रीक्वेंसी में करा है। तीसरा एक और हमारा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है जब हम रेगुलर netting करते हैं तो मछली अगर आपने netting सही से नहीं करी और अनएक्सपीरियंस आदमी ने करी है तो मछलियां इंजर्ड हो जाती है। तो हमें netting करनी भी है, सही से करनी है, ग्रोथ ऑब्जर्व करनी है, और जब हम रेगुलर netting करते हैं तो शिफ्टिंग भी हमें बड़ा आसान रहती है। तो बने रहें अपने PVR Aqua यूट्यूब चैनल पर और जानते रहें Fish Farming से रिलेटेड बातें। धन्यवाद।